नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel online study with DK में। और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं पर्यावरण अध्ययन से संबंधित तीस अति महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि होंगे CTET 2011 से 2021 के बीच पूछे जा चुके प्रश्न। और ये प्रश्न आपको हेल्प करेंगे क्योंकि कई बार क्वेश्चन जो है वो रिपीट होते हैं। किसी किसी ईयर के क्वेश्चन आप देखेंगे, यदि पुराने सभी पेपर उठाकर देखेंगे तो निश्चित रूप से आपको कई सारे प्रश्न ऐसे मिलेंगे जो कई बार पहले भी पूछे जा चुके हैं और अगली बार भी उनको CTET एग्जाम में शामिल किया गया। और साथ ही साथ यदि आप फर्स्ट टाइम देने जा रहे हैं तो निश्चित रूप से आपको ये पता चलेगा कि आप किस प्रकार से तैयारी कर सकते हैं और कैसे क्वेश्चन जो CTET के अंदर पूछे जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आज के हमारे थर्टी मोस्ट टाइम क्वेश्चन। और फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आ रहा है हमारा, कक्षा पाँच के शिक्षार्थियों को यदि यह समाप्त हो जाए पाठ पढ़ाने के बाद शीला प्रकरण के बारे में शिक्षार्थियों की समझ के स्तर के बारे में जानने के लिए एक परीक्षण प्रशासित करती है। उसी जानकर आश्चर्य होता है कि एक बड़ी संख्या में शिक्षार्थी संबंधित अवधारणा को नहीं समझ पाए तो इसका प्रमुख कारण क्या हो सकता है। तो निश्चित रूप से यहाँ पर हमें प्रश्न में जो बताया गया है उसी के अनुसार चलना है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि शीला ने पाठ पढ़ा दिया और यहाँ पर जब उन्होंने शिक्षकों का परीक्षण किया तो उन्होंने देखा कि बहुत बड़ी संख्या में शिक्षार्थी तो इस अवधारणा को समझ ही नहीं पाए। अब यहाँ पर कारण क्या था वो हमें पहचानना है। शिक्षार्थियों का संज्ञानात्मक स्तर अच्छा नहीं था या फिर यह प्रकरण पाठ्य पुस्तक में शामिल किए जाने योग्य नहीं था, और सी यहाँ पर शिक्षार्थियों को यह प्रकरण रोचक नहीं लगा, और डी है उसने प्रकरण को पढ़ाने के लिए सही पद्धति का प्रयोग नहीं किया था। तो बिल्कुल यदि हम यहाँ पर कह सकते हैं कि यदि कक्षा पाँच के शिक्षार्थी ये यदि यह समाप्त हो जाए पाठ पढ़ाने के बाद भी प्रकरण को नहीं समझ पाए हैं तो निश्चित रूप से यहाँ पर जो शिक्षिका है उनकी थोड़ी सी पद्धति का, सही पद्धति का अभाव यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो उसने प्रकरण पढ़ाने के लिए सही पद्धति का प्रयोग नहीं किया और डी विकल्प जो होगा इसके लिए बिल्कुल सही होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। कक्षा पाँच की पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तक में एक पाठ में सर्वेक्षण और लेखन पर एक भाग का मुख्य उद्देश्य है। तो यहाँ पर जो कक्षा पाँच की पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तक में एक पाठ सर्वेक्षण और लेखन पर एक भाग मुख्य उद्देश्य है। तो यहाँ पर शिक्षार्थियों को अवसर उपलब्ध कराना कि वे चीज़ों को खोजें और सीखें, और बी है यहाँ पर विषय की आधारभूत अवधारणाओं को सीखने में शिक्षार्थियों की मदद करना, और सी है शिक्षार्थियों की व्यवहार कौशलों में सुधार करना, डी है शिक्षार्थियों की सामान्य जानकारी का आकलन करना। तो देखिए सर्वेक्षण और लेखन जो होता है उसका मुख्य उद्देश्य क्या होता है।
तो इसका उद्देश्य होता है शिक्षार्थियों को अवसर उपलब्ध कराना कि वे चीज़ों को खोजें और सीखें, और इसके लिए पहला विकल्प जो होगा ये बिल्कुल सही होगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सा प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन में आकलन के लिए उपकरण और तकनीकें हैं? तो यहाँ पर पर्यावरण प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन में आकलन और के लिए उपकरण और तकनीक कौन से हैं? तो पहला यहाँ पर परियोजना कार्य, और बी है क्षेत्र भ्रमण, सी है जर्नल लिखना, और डी है विचार मानचित्रण। तो यहाँ पर एबीसी का तो क्रम थोड़ा सा जो है वो ऊपर नीचे हो गया है, कोई बात नहीं। तो यहाँ पर परियोजना कार्य, जर्नल लिखना, क्षेत्र भ्रमण या विचार मानचित्रण, तो यहाँ पर कौन सा पर्यावरण अध्ययन में आकलन के लिए उपकरण या तकनीक शामिल हो सकता है? तो इन चारों को देखें तो क्या इसमें केवल बी सी शामिल हो सकते हैं या केवल डी है, या फिर ए बी सी डी और या फिर डी है केवल ए और बी। तो देखिए यहाँ पर यदि हम देखें तो पर्यावरण अध्ययन में आकलन के लिए उपकरण तकनीक के रूप में शामिल हो सकते हैं वो होंगे ये चारों, जिसके अंतर्गत परियोजना, जर्नल, क्षेत्र भ्रमण, विचार मानचित्रण, ये सभी इसमें शामिल हो सकते हैं। और इसके लिए विकल्प सी जो होगा ये हमारा इसमें सही उत्तर होगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। मिजोरम में की जाने वाली झूम खेती के विषय में निम्नलिखित कथनों का अध्ययन कीजिए। और यहाँ पर पहला है, एक फसल काटने के पश्चात भूमि को कुछ वर्षों के लिए खुला छोड़ देते हैं, और बी है इस भूमि पर उगने वाले बांस और खरपतवारों को काटकर जला दिया जाता है, और सी है बीज बोने से पहले भूमि की गहरी जुताई की जाती है, और डी है एक ही खेत में तीन चार भिन्न भिन्न प्रकार की फसलें उगाई जाती है। और इसी के साथ में ई वाला है यहाँ पर आवश्यकता अनुसार रासायनिक उर्वरकों और कीटनाशकों का भी उपयोग किया जाता है, और इनमें से हमें पहचानना है कि सही कथन कौन सा है। तो ये पांच कथन जो हमने देखे हैं इनके अनुसार हमें मिजोरम में की जाने वाली जो झूम खेती है उसके अनुसार इसे देखना है। तो देखिए यदि हम यहाँ पर सीधे उत्तर को टिक करें और फिर इसको समझें तो ठीक रहेगा। तो इसके लिए हमारा जो उत्तर होगा मिजोरम में की जाने वाली जो झूम खेती होगी उसमें बी वाला विकल्प इसके लिए सही होगा। अब देखिए बी वाले में ए, बी और डी, तो ए, बी और डी को हम देखें तो ए और बी और डी देखिए, अब उत्तर को देखिए जिसमें हमारा ए वाला शामिल है, बी वाला शामिल है और डी वाला, मतलब कि यहाँ पर सी और ई जो हैं ये झूम खेती के विषय में सही नहीं है। तो सही कथन जो होंगे ए, बी और डी, जिसके अंतर्गत फसल काटने के पश्चात कुछ वर्षों तक भूमि को खुला छोड़ दिया जाता है और बांस और खरपतवारों को काटकर जला दिया जाता है और खेत में तीन चार भिन्न भिन्न प्रकार की फसलें भी उगाई जाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन को देखें।
पर्यावरण अध्ययन के शिक्षण से उन प्रक्रिया आधारित कौशलों को बढ़ावा दिया जाना चाहिए जो पूछताछ आधारित प्रत्यक्ष अनुभवों के केंद्र बिंदु हैं, और निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा कौशल नहीं है। तो यहाँ पर हमें देखना है पूर्वानुमान, निर्धारण, निष्कर्ष निकालना या अवलोकन। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि जो निर्धारण होगा, बी वाला विकल्प, पर्यावरण अध्ययन के शिक्षण के लिए यदि हम उन प्रक्रिया आधारित कौशलों को बढ़ावा दिए जाने के लिए पूछताछ आधारित प्रत्यक्ष अनुभव की बात कर रहे हैं, तो प्रत्यक्ष अनुभवों के केंद्र बिंदु के लिए निर्धारण जो होता है, निर्धारण करना, ये कौशल नहीं होगा। चलिए, तो बी विकल्प इसका उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन आता है, राधा विभिन्न प्रकार की यात्रा टिकटों का उपयोग करती है और ऐसे टिकटों के उपयोग से वो निम्नलिखित में से किस संकल्पना को प्रभावपूर्ण ढंग से चर्चा की जा सकती है। अलग-अलग स्थानों साधनों से यात्रा करने पर अलग-अलग यात्रा की लागत भी भिन्न-भिन्न होती है। मतलब कि जब हम अलग-अलग वाहन से साधन से यात्रा करते हैं तो निश्चित रूप से उनकी लागत जो होता है, खर्च जो होता है, वो भी भिन्न-भिन्न होता है। बी वाला है, यहाँ पर यात्रा की लागत उस वाहन के द्वारा प्रयुक्त ईंधन पर निर्भर करती है। और सी है, सार्वजनिक परिवहन से एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने के लिए हमें टिकट चाहिए। और डी है आरक्षण प्रक्रिया की समझ। तो यहाँ पर देखिए, राधा विभिन्न प्रकार के यात्रा टिकटों का उपयोग करती है, तो ऐसे टिकटों के उपयोग से वो कौन सी संकल्पना को प्रभावपूर्ण ढंग से समझाना चाह रही है, चर्चा करना चाह रही है। तो निश्चित रूप से यहाँ पर हम कह सकते हैं कि यात्रा अलग-अलग साधनों से यात्रा करने पर लागत भी भिन्न-भिन्न होगी। इसी के साथ में यदि हम देखें तो जो भी सार्वजनिक वाहन होते हैं, उन वाहनों से हमें जब उनका उपयोग हम करते हैं तो निश्चित रूप से हमें टिकट की भी आवश्यकता उसके अंतर्गत होगी। तो इसके अंतर्गत सी वाला भी सही है और डी और बी जो है इतनी ज़्यादा इसमें बातें हमें नहीं होती, क्योंकि आरक्षण की यदि हम बात करें तो सभी जगह पर सभी वाहनों में आरक्षण की प्रक्रिया ज़रूरी नहीं हो सकती है, है ना। तो यहाँ पर अब इसके हम उत्तर को समझें तो उत्तर के लिए हमें यहाँ पर दे रखे हैं विकल्प, जिसमें दिया है सी डी ए डी और ए सी और बी सी। तो हमने उत्तर का चयन यहाँ पर ए और सी के रूप में किया है, जो कि सी वाला विकल्प होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन आता है यहाँ पर, प्राथमिक कक्षाओं के विद्यार्थियों के मा, को मानचित्र शिक्षण के लिए निम्नलिखित में से कौन सी युक्ति सर्वाधिक उपयुक्त प्रतीत होती है?
अध्यापक द्वारा श्यामपट्ट पर मानचित्र बनाना, शिक्षार्थियों को विभिन्न स्थानों की स्थिति बताने के लिए कहना, और बी है शिक्षार्थियों को निर्देश देना कि वे घर से भारत का मानचित्र लेकर आएं, या फिर सी है शिक्षार्थियों को एटलस दिखाना और विभिन्न स्थानों की स्थिति बताने के लिए कहना, और डी है शिक्षार्थियों की सहायता करना कि वे अपने ही संकेतों का उपयोग करते हुए अपने निकटतम परिवेश का मानचित्र बनाएं तथा वस्तुओं की सापेक्ष स्थिति और दिशा पर ध्यान दें। तो निश्चित रूप से यहाँ पर यदि हम देखें तो हम बच्चों को मानचित्र शिक्षण के लिए कौन सी युक्ति यहाँ पर सबसे सही मान सकते हैं, तो यहाँ पर सबसे सही युक्ति हम मान सकते हैं कि शिक्षार्थियों की सहायता करना कि वे अपने ही संकेतों का उपयोग करते हुए निकटतम परिवेश का मानचित्र बनाएं तथा वस्तुओं की सापेक्ष स्थिति और दिशा पर ध्यान केंद्रित करें। इसके लिए डी विकल्प जो होगा ये बिल्कुल सही होगा, क्योंकि बच्चों को जब अपना खुद का परिवेश मिलेगा तो उसी से वो बहुत अच्छा जुड़ाव महसूस करेंगे, साथ ही साथ उसे बनाने में वो रुचि भी लेंगे। आगे बात करते हैं यहाँ पर कक्षा पाँच की अध्यापिका महिका सॉरी माहिका चाहती है कि उसके विद्यार्थी आसपास के पौधों का अवलोकन करें और सार्थक अधिगम के लिए उसे बच्चों को क्या करने को के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए। समझना कि पौधे सजीव होते हैं, समझना कि पौधे हमारे लिए उपयोगी होते हैं, अधिकतम पौधों के नाम लिखना, या फिर डी है उनकी ऊंचाई, पत्ती, गंध और उनके उगने के स्थान का अंतर का अवलोकन करना। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि कक्षा पाँच की जो अध्यापिका माहिका है वो जब चाहती हैं ऐसा तो उनकी ऊंचाई, पत्ती, गंध और उगने के स्थान का अवलोकन करना, ये वो बच्चों को इस और प्रेरित करना चाह रही हैं, इस और प्रोत्साहित करना चाह रही हैं। तो डी विकल्प जो होगा इसके लिए सही होगा। अगला क्वेश्चन आता है, प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन पढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सब पहलू सबसे महत्वपूर्ण होना चाहिए। अब देखिए हम बात करें यदि प्राथमिक स्तर पर तो कुछ कक्षाओं में जैसे कक्षा एक दो के अंतर्गत तो वो चीज़ शामिल नहीं होती है, है ना, पर कुछ कक्षाओं में होती भी है। तो यहाँ पर यदि हम देखें क्रियाकलाप संचालित करना तथा कौशलों का विकास करना, आकलन में सफलता प्राप्त करना, विज्ञान की आधारभूत संकल्पनाओं को समझना, सीखने वालों की प्राकृतिक और सामाजिक सांस्कृतिक पर्यावरण से जोड़ना। तो यदि हम प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन पढ़ाने के लिए यदि सबसे महत्वपूर्ण पहलू को यदि हम देखें तो वो होगा सीखने वालों को प्राकृतिक और सामाजिक सांस्कृतिक पर्यावरण से जोड़ना। जी हाँ, डी विकल्प जो होगा इसके लिए सही होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और समझते हैं अगले क्वेश्चन को।
पर्यावरण अध्ययन की प्रकृति निम्नलिखित का समर्थन नहीं करती है। तो किसका समर्थन नहीं करती है? बच्चे कम गलतियां करें, बच्चों को करके सीखने का अवसर मिले, बच्चे बहुत से प्रश्न पूछें, बच्चों को खोज करने के लिए पर्याप्त स्थान मिले। तो देखिए यहाँ पर पर्यावरण अध्ययन की जो प्रकृति है वो निम्न में से जिसका समर्थन नहीं करती वो होगा पहला विकल्प कि बच्चे कम गलतियां करें। तो कहने का मतलब है कि हमारे पर्यावरण अध्ययन की जो प्रकृति है वो बच्चों के लिए ऐसी है कि बच्चे खूब गलतियां करें, क्योंकि खूब गलतियां करने से मतलब क्या होगा कि ऐसा नहीं कि बच्चे गलतियां ही ना करें या कम करें, क्योंकि जब बच्चे गलती करेंगे तभी तो वो सीखने की ओर आगे बढ़ेंगे और गलतियां जो होती हैं वो हमारे सीखने का एक स्वाभाविक हिस्सा होती है। तो निश्चित रूप से जब बच्चे गलती करेंगे तो कहीं ना कहीं वो आगे बढ़ रहे हैं और सीखने की कोशिश भी कर रहे हैं। तो ए वाला विकल्प जो होगा वो पहला विकल्प इसमें सही उत्तर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। एक शिक्षिका ने कक्षा चार के शिक्षार्थियों को पढ़ाने के लिए पौधे अंतर्वस्तु का चयन किया, उनसे सीखने के लिए निम्नलिखित अवसर प्रदान किए। समूह से मैं पत्तियों का संग्रह करना, पत्तियों के आकार, स्वरूप और अन्य विशेषताओं पर चर्चा करना। थर्ड है अपनी वनस्पति संग्रहालय बनाना और इस प्रकार की गतिविधि है। तो शिक्षिका को किस बात के लिए सबसे अधिक प्रोत्साहन नहीं देना चाहिए? तो देखिए यहाँ पर जो चार तीन सॉरी तीन कथन जो दिए गए हैं इनमें से किसके लिए शिक्षिका बच्चों को अधिक प्रोत्साहन नहीं देना चाहेगी या नहीं देना चाहिए? तो देखिए यहाँ पर जो कथन दे रखे हैं तो इनमें इनके लिए कुछ विकल्प नीचे दे रखे हैं। अब देखिए, जितनी अधिक पत्तियों के बारे में संभव हो उतना उनके नाम याद रखने में बच्चों की पहल, और बी है बच्चों के द्वारा कार्य का विस्तार, सी है बच्चों का निरंतर गतिविधि में लगे रहना, और डी है बच्चों की परस्पर क्रिया, अवलोकन और सहयोग। तो यदि हम देखें यहाँ पर इन चारों विकल्प में से तो किसके लिए शिक्षिका को सबसे कम प्रोत्साहन या प्रोत्साहन उसके लिए नहीं देना चाहिए? तो देखिए यहाँ पर जो पहला है जिसमें लिखा है जितनी अधिक पत्तियों के बारे में संभव हो सके उतना नाम याद करने में बच्चों की पहल। तो देखिए विद्यार्थी जो हैं जितना अधिक पत्तियां को यदि इकट्ठा कर लेंगे तो वो यदि क्या सबके बारे में नाम उनके याद कर पाएंगे? और पत्तियां यदि उन्होंने बहुत सारे पेड़ों की इकट्ठी कर रखी है तो वो हो सकता है कि उनके लिए कठिनाई महसूस करेंगे सभी का नाम याद रखने में। तो यहाँ पर देखिए बच्चों के द्वारा कार्य का विस्तार, इसकी ओर बिल्कुल पहल करना चाहिए, शिक्षकों को प्रोत्साहित करना चाहिए, बच्चों का निरंतर गतिविधि में लगे रहना और बच्चों की पारस्परिक क्रिया, अवलोकन, सहयोग, इन सब में तीनों के अंदर तो शिक्षिका जो है प्रोत्साहित करेंगी, पर इसमें थोड़ा कम प्रोत्साहन बच्चों को देना होगा क्योंकि वो याद रखना उनके लिए मुश्किल होगा, क्योंकि जितने अधिक संभव हो सके उतनी पत्तियां यदि उन्होंने इकट्ठी कर ली और उनका नाम याद करने की कोशिश करेंगे तो निश्चित उनको थोड़ी सी परेशानी होगी।
आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन आता है, शिक्षार्थियों का आकलन करते समय पर्यावरण अध्ययन की शिक्षिका को निम्नलिखित में से क्या नहीं करना चाहिए? तो यहाँ पर बच्चों के पूर्व आकलन के साथ तुलना करना, शिक्षार्थियों के सीखने की क्षमताओं को ध्यान में रखकर सूचना दर्ज करना, बच्चों के कार्य केवल कुछ पक्षों को ध्यान पर ध्यान केंद्रित करना, या फिर डी है बच्चों के कार्य से संबंधित गुणात्मक उल्लेख करना। तो यदि हम यहाँ पर देखें तो जो शिक्षिका को नहीं करना चाहिए वो होगा सी वाला विकल्प, बच्चों के कार्य के केवल कुछ पक्षों पर ध्यान केंद्रित करना। तो शिक्षिका को केवल कुछ पक्षों पर ध्यान केंद्रित नहीं करना है, बल्कि सभी पक्षों पर ध्यान केंद्रित करना है। तो सी वाला विकल्प इसके अनुसार होगा, इस प्रश्न के अनुसार, जो कि नहीं करना चाहिए। आगे अगला क्वेश्चन आता है, प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन में समुदाय सीखने सिखाने का एक महत्वपूर्ण संसाधन है, क्योंकि ये एक बहुत सस्ता संसाधन है, और बी है यहाँ पर यह आसानी से उपलब्ध होने वाला संसाधन है, इसमें समझदार और बुजुर्ग व्यक्ति होते हैं, और डी है यह वास्तविक स्थितियों में सीखने के अवसर उपलब्ध कराता है। तो निश्चित रूप से समुदाय जो होता है ये सीखने सिखाने का एक महत्वपूर्ण संसाधन तो है ही है, और समुदाय जहाँ पे होता है बच्चे वहाँ पे सुरक्षित अपने समुदाय से जुड़ाव महसूस करते हैं, और बच्चों के लिए सीखने के लिए वास्तविक स्थितियों में यह अवसर भी उपलब्ध कराता है। तो डी वाला विकल्प जो होगा इसके लिए हमारा सही उत्तर होगा। चलिए अगला क्वेश्चन आता है। अगला क्वेश्चन आता है यहाँ पर, कोई व्यक्ति 30 अगस्त 2015 को किसी एक्सप्रेस ट्रेन से अहमदाबाद से त्रिवेंद्रम जाने के लिए बैठा है और ये ट्रेन ग्यारह सॉरी तेरह तीस पर बजे अहमदाबाद से छूटी और 1 सितंबर 2015 को साढ़े सात बजे त्रिवेंद्रम पहुंची। और यदि अहमदाबाद से त्रिवेंद्रम के बीच की दूरी 2268 किलोमीटर है तो इन दोनों स्टेशनों के बीच की बीच ट्रेन की औसत चाल क्या थी? तो देखिए यहाँ पर सीधा सा प्रश्न ये है कि यहाँ पर आपको जो समय का हिसाब है वो लगाना आना चाहिए। और यहाँ पर देखिए 30 अगस्त को वो एक बजकर तीस मिनट पर, तेरह तीस का मतलब होगा दिन के हमारे एक बजकर के तीस मिनट पर डेढ़ बजे वो ट्रेन चली है। अब देखिए 30 अगस्त हुआ, फिर इसके बाद 31 अगस्त। अब यहाँ पर महीने का भी आपको ध्यान रखना है, 31 अगस्त महीना अगस्त का 31 दिन का होता है, और वो पहुँच रही है 1 सितंबर को साढ़े सात बजे त्रिवेंद्रम, यानी कि सुबह के साढ़े सात बजे, ठीक है। तो कुल यहाँ पर यदि हम टाइम देखते हैं तो ये 30 सितंबर का जो टाइम होगा, तीस, सॉरी तीस अगस्त का, तो निश्चित रूप से यहाँ पर साढ़े दस घंटे जो हैं ये मिलेंगे इसके लिए, और 31 अगस्त के मिलेंगे आपको 24 घंटे, इसी के साथ में 1 सितंबर के मिल रहे हैं यहाँ पर साढ़े सात घंटे, ठीक है। तो इस प्रकार से यदि हम कुल टाइम को देखते हैं तो कुल टाइम जो है हमारा वो हो जाता है बयालीस घंटे का। अब बयालीस घंटे का टाइम हो जाता है तो इस प्रकार से तो हम समय निकाल लेंगे और समय के साथ साथ चाल का सूत्र जो होता है दूरी बटा समय, तो दूरी यहाँ पर यदि हमारी होगी तो दूरी दो हज़ार दो सौ अड़सठ किलोमीटर है और बटे हमने देखा कि समय जो है बयालीस घंटे है, तो जब ऐसे इसको क्रॉस करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा चौपन, ठीक है। अब चौवन जो है ये किलोमीटर प्रति घंटा होगा, क्योंकि किलोमीटर प्रति घंटा तो ठीक है, परंतु हमें यहाँ उत्तर किलोमीटर प्रति घंटे में नहीं दे रखा है, हमें दे रखा है मीटर प्रति सेकंड में। तो हम इसे मीटर प्रति सेकंड में बदलने के लिए, जैसे कि ये चौवन है, इसके अंदर हम पाँच बटे अट्ठारह, क्योंकि हम थोड़ा सा छोटा सा कैलकुलेशन है, पाँच बटे अट्ठारह का इसमें गुणा कर देते हैं, जो किलोमीटर आपके किलोमीटर प्रति घंटे में चाल दे रखी है तो वो मीटर प्रति सेकंड में आ जाएगी। तो निश्चित रूप से यहाँ पर हम देखते हैं तो तीन पंचे पंद्रह और पंद्रह मीटर प्रति सेकंड इसका उत्तर हो जाएगा, जो कि बी वाला विकल्प इसमें होगा। तो बी विकल्प इसके लिए सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन होता है, हमारे देश में निम्नलिखित स्थानों में से कौन सा ठंडा रेगिस्तान है? जैसलमेर, लद्दाख या फिर मेघालय, दार्जिलिंग। तो यहाँ पर उत्तर बन जाता है लद्दाख जो है ये ठंडा रेगिस्तान माना जाता है और इसके लिए बी विकल्प जो होगा ये सही होगा। अगला क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन आकलन प्रक्रियाओं के बारे में सबसे कम उपयुक्त है? तो बच्चों के निजी विवरण और व्यक्तित्व पृष्ठ पोषण फीडबैक देना वांछनीय अभ्यास है। सीखने के संकेतक और उपसंकेतों की सूची बनाना, रिपोर्टिंग को अधिक विस्तृत बनाना ठीक है, अच्छा और बहुत अच्छा जैसी टिप्पणियां बच्चों के सीखने के बारे में एक समझ प्रदान करती है। और डी है, बच्चों के पोर्टफोलियो में केवल उनके सबसे बेहतर कार्य ना होकर के सभी तरह के कार्य होना चाहिए। तो यहाँ पर हमें जो सबसे कम उपयुक्त है उसे हमें देखना है और वो होगा यहाँ पर हमारा पहला वाला, ठीक है। बच्चों के निजी विवरण और व्यक्तित्व पृष्ठ पोषण फीडबैक देना वांछनीय अभ्यास है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन को देखें। अगला क्वेश्चन आता है, दिए गए प्रश्न को ध्यान से पढ़िए और इसमें दे रखा है, क्या आपने अपने घर स्कूल के आसपास जानवर देखे हैं जिनके छोटे छोटे बच्चे हैं? उन अपनी नोटबुक में उनके नाम लिखिए। इस प्रश्न के माध्यम से किस प्रक्रमण कौशल का आकलन किया गया है? वर्गीकरण, चर्चा, परिकल्पना एवं प्रयोग, न्याय के लिए सरोकार, अवलोकन एवं रिकॉर्डिंग। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि यदि बच्चों को इस प्रकार का कार्य दिया जा रहा है तो इसके माध्यम से यहाँ पर बच्चे जो हैं अपने आसपास और स्कूल के आसपास और घर के आसपास के जो जानवर हैं उनको देखेंगे, उनका अवलोकन करेंगे और उनके नाम उनके रिकॉर्ड के रूप में अपनी नोटबुक में लिखेंगे। तो ये अवलोकन और रिकॉर्डिंग के प्रक्रमण कौशल का आकलन इसमें किया जा रहा है।
चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। पर्यावरण अध्ययन की अंतर्विषयीय प्रकृति पर्यावरणीय मुद्दों के मुद्दों के द्वारा संबोधित करती है। तो पर्यावरण अध्ययन की जो अंतर्विषयीय प्रकृति है पर्यावरणीय मुद्दों को द्वारा संबोधित करेगी। तो विज्ञान एवं सामाजिक विज्ञान की विषय वस्तु और प्रयोग पद्धति, बी है सामाजिक विज्ञान और पर्यावरण शिक्षा की विषय वस्तु पद्धति के प्रयोग, सी है विज्ञान की विषय वस्तु और पद्धति का प्रयोग, और डी है विज्ञान सामाजिक विज्ञान और पर्यावरण शिक्षा की विषय और वस्तु और पद्धति के प्रयोग। तो बिल्कुल हमारा जो पर्यावरण होता है उसमें हम विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, पर्यावरण शिक्षा, विषय वस्तु और पद्धति के प्रयोग को संबोधित करती है। तो डी विकल्प इसका सही उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन आता है, कक्षा पाँच की एक शिक्षक सवाल देते हैं, पेड़ों के पांच लाभ लिखिए, जबकि कक्षा के कक्षा के शिक्षक निम्न सवाल देते हैं। मतलब यहाँ पर दो अलग अलग शिक्षकों ने सवाल दिए हैं और उन्होंने कहा दूसरे शिक्षक ने कि क्या होगा यदि धरती पर कोई पेड़ ना हो, तो इन सवालों की प्रकृति कैसी होगी। तो देखिए यहाँ पर दो प्रकार के क्वेश्चन दे रखे हैं, एक पेड़ों के पांच लाभ लिखिए और एक दूसरा प्रश्न ये है। तो अब देखिए यदि बात करें हम पेड़ों के पांच लाभ लिखिए, तो यहाँ पर आपको बद्ध अंत और मुक्त अंत वाले प्रश्नों के हिसाब से इसका उत्तर देखना है। तो मैं थोड़ी सी बात यदि यहाँ पर कर देता हूँ कि पेड़ों के पांच लाभ लिखिए तो अलग अलग विद्यार्थी यहाँ पर अलग अलग लाभ इसके बता सकते हैं, कोई क्या लाभ बताएगा, कोई क्या लाभ बताएगा। तो यहाँ पर ये मुक्त अंत वाला प्रश्न है। इसी के साथ में क्या होगा यदि अगर धरती पर कोई पेड़ ना हो, तो देखिए यहाँ पर प्रश्न के उत्तर को एक सीमा के अंदर बांध दिया है, एक निश्चितता के साथ, एक शर्त के साथ में बांध दिया है कि क्या होगा यदि धरती पर कोई पेड़ ना हो, तो इसके कोई ज़्यादा उत्तर अलग अलग नहीं हो सकते, कोई जीवन ही संभव नहीं होगा, ऐसा ही उत्तर इसका बनेगा, क्योंकि इसमें एक शर्त अनिवार्य कर दी गई है। तो निश्चित रूप से यहाँ पर अब इसके लिए हम विकल्पों को देखें इन प्रश्नों के लिए, तो बताया है बद अंत वाला अभिसारी और मुक्त अंत वाला अपसारी। तो यहाँ पर सीधे उत्तर को मैं टिक करता हूँ क्योंकि इसमें आपको थोड़ा सा कन्फ्यूजन होगा बार बार ऊपर नीचे देखने में, पढ़ने में। तो देखिए हमने पहला वाला जो प्रश्न देखा था वो मुक्त अंत वाला प्रश्न अभिसारी है और बद्ध अंत वाला दूसरा जो होगा वो बद्ध अंत वाला अपसारी प्रश्न है। तो इस प्रकार से दोनों प्रश्नों के लिए विकल्प यहाँ पर दे रखे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन को समझते हैं। कक्षा एक में पर्यावरण अध्ययन में शिक्षार्थियों के आकलन के बारे में निम्नलिखित में से क्या सत्य या कौन सा सत्य हो सकता है या है। तो देखिए मौखिक परीक्षाएं क्योंकि हो सकता है बच्चे लिखने में सक्षम ना हो, तो कक्षा एक में तो हम देखते हैं कि पर्यावरण जो है अध्ययन वो एक स्पेशल विषय के रूप में नहीं होता है। तो बच्चों की जो कुछ पुस्तकें होती हैं उन्हीं में उनके कुछ बातों को जोड़ दिया जाता है, तो उनके लिए परीक्षाओं के लिए क्या हो सकता है। दूसरा है ड्राइंग है क्योंकि इसमें बच्चों को आनंद आता है। थर्ड है शिक्षकों का अवलोकन एवं रिकॉर्डिंग, और फोर्थ है किसी को न रोके नीति का ध्यान में रखते हुए आकलन की कोई आवश्यकता नहीं है। तो निश्चित रूप से यहाँ पर कक्षा एक के बच्चे हैं तो उनके लिए एक दो तीन सही हो सकते हैं, जिसमें एक दो तीन होगा वही हमारा उत्तर होगा और वो है ए वाला विकल्प। चलिए अगला क्वेश्चन आता है, नीचे दिए गए जीवों के समूह में से किन की दृष्टि श्रेष्ठ होती है और वे मनुष्य की तुलना में चार गुने अधिक दूरी तक वस्तुओं को देख सकते हैं। यहाँ पर मधुमक्खी, मच्छर, तितली, बाघ, तेंदुआ, सांड, सांप, रेशम कीट, छिपकली, चील, गरुड़, बाज और कई बार ये प्रश्न जो है CTET के अंदर, यूपीटेट के अंदर पूछा गया प्रश्न है, जो कि होगा डी वाला विकल्प इसका सही उत्तर। और इन जीवों की दृष्टि जो होती है हमारे दृष्टि से चार गुना अधिक होती है। आगे चलते हैं और अगले क्वेश्चन को समझते हैं। नीचे दिए गए खेती विवरण को पढ़िए और ढंग की पहचान कीजिए। तो वही है, एक फसल काटने के पश्चात खेतों को खाली कुछ वर्षों के लिए छोड़ दिया जाता है, उसमें कुछ भी नहीं उगाया जाता है। इसमें भूमि में बांस या अन्य खरपतवार जो भी कुछ उग जाता है उन्हें उखाड़ा नहीं जाता है, काट कर जला दिया जाता है और यह राख भूमि को उर्वर बनाती है। और जब यह भूमि खेती के लिए तैयार हो जाती है तब इसमें हल्का सा खोदा जाता है, इसे भूमि को जोता नहीं जाता है, उस पर ही बीज छिड़क दिया जाते हैं। तो ये खेती कौन से टाइप की होगी? तो हमने इससे संबंधित एक और प्रश्न देखा था जहाँ पर कुछ कथन थे, तो ये जूम खेती है, ऑप्शन सी इसका उत्तर होगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन को समझते हैं। अगला क्वेश्चन है, जब कोई सपेरा अपने वाद्य यंत्र या बीन को बजाता है तो सांप उसकी ध्वनि पर अपने सिर को इधर उधर घुमाता है। आपके विचार से सांप वाद्य यंत्र के प्रति अनुक्रिया कैसे कर रहा है? तो वो उस वाद्य यंत्र की गति को देखकर, उस वाद्य यंत्र के द्वारा उत्पन्न कंपनों के प्रति अनुक्रिया करके, या उस वाद्य यंत्र को सूंघकर, उस वाद्य यंत्र की ध्वनि को सुन करके। तो निश्चित रूप से हम कह सकते हैं कि जो सांप होता है वो अनुक्रिया कैसे कर रहा है, तो वो कर रहा है उस वाद्य यंत्र के द्वारा उत्पन्न कंपनों के प्रति अनुक्रिया करके, और बी विकल्प जो होगा इसके लिए सही उत्तर होगा। आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। परिवार एक इकाई है जिसमें माता पिता और उनके दो बच्चे होते हैं। ये कथन सत्य है क्योंकि सभी भारतीय परिवार इसी प्रकार के होते हैं। सही नहीं है क्योंकि इस कथन में स्पष्ट करना चाहिए कि बच्चे जैविक होते हैं। और सी है सही नहीं क्योंकि कई परिवार कई प्रकार के होते हैं और परिवार का केवल एक ही प्रकार से वर्गीकरण नहीं किया जा सकता। और डी है सत्य है क्योंकि यह किसी भी आदर्श परिवार का आकार है। तो हम जानते हैं कि परिवार जो होते हैं कई प्रकार के हो सकते हैं। ये एक एकल परिवार के रूप में जिसमें माता पिता और उनके दो बच्चे होते हैं, ठीक है। परंतु निश्चित रूप से हम जानते हैं कि परिवारों के कई प्रकार होते हैं जिसके अंतर्गत संयुक्त परिवार और एक छोटे परिवार के रूप में अलग-अलग हो सकता है। तो निश्चित रूप से हर परिवार ऐसा हो ज़रूरी नहीं कि सिर्फ उसमें माता पिता और उनके बच्चे हों। तो निश्चित रूप से माता पिता, दादा दादी, चाचा चाची, सभी ताऊ ताई सभी हो सकते हैं। तो संयुक्त परिवार में हम देखें तो ये सही नहीं है क्योंकि परिवार कई प्रकार के होते हैं और परिवार का केवल एक ही प्रकार से वर्गीकरण नहीं किया जा सकता और इसके लिए सी विकल्प जो होगा वो सही होगा। अगला क्वेश्चन आता है, यहाँ पर मानवों के पेट में आमाशय रस की प्रकृति जो होती है होती है और वो भोजन के पाचन में सहायता करता है, क्षारीय, उदासीन, उभयधर्मी, अम्लीय। तो निश्चित रूप से आमाशय जो होता है उसके अंदर हाइड्रोक्लोरिक अम्ल जो होता है जो आमाशय रस के रूप में स्रावित होता है और उसकी प्रकृति होती है अम्लीय। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन को देखने के लिए। कांच के जार और बोतलों को उनमें अचार भरने से पूर्व सूर्य की धूप में अच्छी तरह सुखाया जाता है, है ना। ये थोड़ा छुपाया जा रहा है ऐसा लिखा हुआ है, तो सुखाया जाता है क्यों, ऐसा क्यों होता है? तो निश्चित रूप से हम कह सकते हैं कि उनके तापमान में वृद्धि करने के लिए, उन उनसे धूल हटाने के लिए, नमी को पूर्णतः हटाने के लिए या फिर अचार को स्वादिष्ट बनाने के लिए। तो उनमें नमी को हटाने के लिए उन बोतलों को, जारों को सुखाया जाता है, क्योंकि नमी रहेगी तो अचार जो है वो ख़राब होने की संभावना बढ़ जाएगी। चलिए आगे बात करते हैं अगला क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन आता है, पंखुड़ियों के अंदर फूल के बीच में कुछ पतली पाउडर जैसे रचनाएं दिखाई देती है जिन्हें वह कहते हैं वर्तिकाग्र, परागकोश, पराग या फिर मूलांकुर। तो वो रचनाएं जो पाउडर जैसी दिखाई देती है वो कहलाती हैं पराग। चलिए सी विकल्प इसके लिए सही उत्तर हो जाता है। माउंट एवरेस्ट एक भाग है म्यांमार का, भारत का, तिब्बत का या फिर नेपाल का। तो माउंट एवरेस्ट जो सबसे ऊंची चोटी है ये एक भाग है, डी वाला विकल्प होगा नेपाल का। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन को देखते हैं। एक ही तरह की फसल बार बार उगाने से और बहुत से रसायनों का उपयोग करने से मृदा बंजर हो जाती है, किसी विशेष फसल के लिए उपयोगी बन जाती है, सिंचाई के लिए उपयुक्त बन जाती है और डी उर्वर बन जाती है।